पिछले वीडियो में जो हमने पैटर्न डिज़ाइन करने का प्रोग्राम लिखा, उसमें अब हम प्रोसीजर इंट्रोड्यूस करते हैं माई ब्लॉक्स use करते हुए। और प्रोसीजर हम क्यों इंट्रोड्यूस कर रहे हैं? क्योंकि हम चाहते हैं कि ये जो वर्टिकल और horizontal distance है, इसको हम चेंज करके सेम पैटर्न को बहुत क्विकली देख पाएँ कि हमारे फैब्रिक में कैसा लगेगा। तो हम यहाँ पर माई ब्लॉक्स में जाके मेक अ ब्लॉक करके हम कह रहे हैं प्रिंट ब्लॉक, और प्रिंट ब्लॉक की डेफिनेशन क्या है कि हम ये जो पूरा लूप है इसको हम प्रिंट ब्लॉक के अंदर डाल रहे हैं। फिर हम इस पे जो हमने नया ब्लॉक बनाया है राइट क्लिक करके एडिट कर रहे हैं और यहाँ पर हम एक नई वैल्यू जो है इनपुट वैल्यू या पैरामीटर जो है वो ऐड कर रहे हैं, और वो है let's say हम क्या horizontal distance चाहते हैं, तो मैं लिख रहा हूँ एच, एक लेबल ऐड कर दे कर देते हैं ताकि डेफिनेशन हो जाए उसकी। तो हम कह रहे हैं horizontal distance, और फिर एक और ऐड कर देते हैं वी, और उसको उसका लेबल ऐड कर देते हैं vertical distance. हम इसको ओके करके अब जो हमारी चेंज x by value थी यहाँ पर, वो हम कह रहे हैं कि that is being defined by this whatever is this value of h, और जो y की वैल्यू थी कि y में जब प्रिंटिंग हो रही हो तो vertical distance between two prints कितना हो, वो इस v से डिटरमिन हो रही है, उसको हम यहाँ रिप्लेस कर देते हैं। और फिर अगर हम ये जो नया प्रोग्रामिंग ब्लॉक है प्रोसीजर का वो लाते हैं, तो हम यहाँ जो भी वैल्यू डालेंगे, अगर मैं यहाँ 10 और 10 डाल देता हूँ और हमने टर्बो मोड ऑन किया हुआ है तो ये इंस्टेंटली प्रिंट होगा। तो मैं प्रोग्राम टेस्ट करता हूँ तो ये हमारा सेम पैटर्न जो है, जो ये दिखता है, ये ऐसे प्रिंट होगा। अगर मैं इसका horizontal और vertical distance बढ़ा देता हूँ, मान लो मैं इसको कर देता हूँ 80 और 80, यानी बहुत दूर दूर है, तो यही पैटर्न ऐसा दिखाई देगा। तो हमारे पास अब we have become fashion designers, हम अलग-अलग किस्म के patterns बना सकते हैं और उन वो जब patterns हमारे फैब्रिक में प्रिंट हों, वो वो कैसे प्रिंट हो, कितनी उनका जो horizontal distance है वो कितना हो और vertical distance हो वो कितना हो, ये सब अब हम इस छोटे से प्रोग्राम से डिटरमिन कर सकते हैं। तो अब हम नेक्स्ट क्या देखते हैं कि हम चाहते हैं कि जब हमारा फैब्रिक प्रिंट हो जाए तो हम देखना चाहते हैं कि वो अलग-अलग कॉस्ट्यूम्स में कैसा दिखाई देगा। तो उसके लिए मैं स्प्राइट में जाके एक नई स्प्राइट पेंट कर रहा हूँ और यहाँ पर let's say मैं बहुत रफ सा बना रहा हूँ कि मान लो हम एक टी शर्ट या कोई कुछ इस तरीके का डिज़ाइन करके देखना चाहते।
तो हम कोई कॉस्ट्यूम जो है उसकी outline बनाते हैं और हम देखना चाहते हैं कि वो पैटर्न उसके अंदर कैसा दिखाई देगा। तो हम ये बना के जो इसके आसपास है उसको हम वाइट से फिल कर देंगे। तो इसके लिए हमने ये जो बनाया है शेप, ये वेक्टर है, हम इसको बिटमैप में कन्वर्ट कर कर देते हैं और फिर वहाँ जाके अगर हम वाइट फिल लेकर इसके आसपास जो है वो फिल कर दिया तो हमारा जो पैटर्न था वो अब हमारे को ऐसा दिखता है कि वो टी शर्ट में कैसा दिखाई देगा। तो अगर मैं वापस कोड में जाके, स्प्राइट के कोड में जाके लेट्स से यही पैटर्न देखना चाहता हूँ, मैं डिस्टेंस कम कर रहा हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी और फिर मैं चला रहा हूँ तो हमारा जो है हमारी टी शर्ट ऐसी दिखाई देगी इस पैटर्न के साथ। और अगर मैं यहाँ ये चेक का पैटर्न लेता हूँ और इसको दिखाता हूँ तो हमारी जो टी शर्ट है वो ऐसी दिखाई देगी। और अगर मैं ये जो हमने पैटर्न एक और बनाया था ये देखना चाहता हूँ कि हमारी टी शर्ट कैसी दिखाई देगी, तो मैं ये देख सकता हूँ कि इस पैटर्न में अगर हम टी शर्ट print करते हैं तो वो कैसी दिखाई देगी। तो मैंने एक और जो फैशन डिज़ाइनिंग का प्रोग्राम बनाया था उसमें मैंने अलग-अलग dresses बनाई थी, outline बनाई थी। तो ये एक स्कार्फ की outline थी, टी शर्ट की थी, ड्रेस की थी और एक ये ब्लेज़र की थी। तो ये सब मैं बैकपैक पे डाल रहा हूँ और अब मैं करंट जो हम प्रोग्राम लिख रहे हैं उसमें जा रहा हूँ और वहाँ बैकपैक को रिफ़्रेश कर रहा हूँ। तो वहाँ से मैं ये जो जो हमारी dresses हैं वो ला सकता हूँ। तो हमारे पास सूट है, हमारे पास एक ये ड्रेस की स्प्राइट है, हमारे पास एक टी शर्ट है और हमारे पास एक ये स्कार्फ है। तो हम लास्ट चीज़ समझते हैं कि हम क्या चाहते हैं कि ये जो हमारी प्रिंटिंग है, जो भी हम पैटर्न बनाएं, जो भी हम horizontal vertical distance डिफाइन करें, वो print हो जाए। और जब वो print हो जाए तब हम देख पाएँ कि वो फैब्रिक कैसा लगता है स्टेज पर। फिर हम देख पाएँ कि जो भी हमने फैब्रिक print किया है उससे ये डिफरेंट जो चीज़ें हैं ये कैसी दिखाई देंगी। तो इसके लिए हम कह रहे हैं कि जब प्रोग्रामिंग ये जब ये प्रिंटिंग ख़त्म हो जाएगी तब हम इवेंट्स में जाके एक नया ब्रॉडकास्ट मैसेज बना रहे हैं और हम यहाँ कह रहे हैं कि new message is called when this printing is done, broadcast a message called printing done. और फिर हम फॉर एग्जांपल let's say अगर हम सबसे पहले स्कार्फ में इसको देखना चाहते हैं तो हम स्कार्फ में हम ये छोटा सा प्रोग्राम लिख रहे हैं। हम कह रहे हैं कि जब ग्रीन फ्लैग क्लिक होगा तो हाइड कर देना और जब प्रिंटिंग डन नाम का मैसेज मिले तब शो करना, फिर वेट फॉर टू सेकेंड्स और इसको हाइड करके फिर broadcast a message called scarf. और फिर हम ड्रेस में जाके क्या कह रहे हैं कि नॉर्मली ड्रेस को hide, when green flag is click, dress के स्प्राइट को हाइड, अ, करके रखना, पर जब जो वहाँ पे, अ, स्कार्फ करके मैसेज जो था वो मिले तब शो करना, दो सेकंड तक दिखाना, फिर हाइड करना और ब्रॉडकास्ट करना एक मैसेज कॉल्ड ड्रेस। और फिर हम टी शर्ट में जाके कह रहे हैं कि when when I receive the message called dress तब पहले हाइड रहना, देन शो योरसेल्फ। और फाइनली जब टी शर्ट हो जाएगी तो वो, अ, मैसेज जाएगा टी शर्ट। और हम सूट के स्प्राइट में जाके कह रहे हैं कि when green flag is clicked looks में keep this hidden, but when I receive the message, जो लास्ट मैसेज था जो था T shirt, so when I receive the message T shirt, फिर लुक्स, लुक्स में जाके हम कह रहे हैं शो। तो अब अगर हम प्रोग्राम को चला के देखते हैं तो ये पैटर्न हमारा डिफरेंट चीज़ों में कैसा दिखाई देगा, ये हमारा प्रोग्राम बन गया है। यहाँ पर मैं जो जब ये प्रिंटिंग ख़त्म हो रही है तो ये बहुत क्विकली शिफ्ट हो जा रहा है, तो मैं यहाँ पे कंट्रोल में जाके एक wait for let's say one and half seconds कर रहा हूँ, ताकि जब भी हमारा जो भी हम, अ, पैटर्न को print करेंगे वो print हो जाएगा, तो हमें दिखेगा कि फैब्रिक में वो कैसा दिख रहा है और उसके बाद डिफरेंट कॉस्ट्यूम्स में वो कैसा दिख रहा है। तो let's say यहाँ मैं थोड़ा और चेंज करने के लिए कर देता हूँ डिस्टेंस थर्टी थर्टी और इसको फिर print करता हूँ तो फैब्रिक हमारा ऐसा दिखता है। इस फैब्रिक में स्कार्फ ऐसा दिखेगा, ड्रेस ऐसी दिखेगी, टी शर्ट ऐसी दिखेगी और जो, अ, ब्लेज़र है वो ऐसा दिखेगा। और अगर हम यहाँ जाके कोई नई कॉस्ट्यूम सिलेक्ट करते हैं, let's say ये चेक्स, वापस कोड में आके हम let's say checks को, अ, दूर दूर print करते हैं, fifty fifty horizontal vertical distance, click, तो ये चेक्स ऐसे दिखेंगे और इतनी दूर दूर में ये डिफरेंट कॉस्ट्यूम्स में इस तरीके से नज़र आएंगे। और यही चेक अगर हम डिस्टेंस इसका horizontal और vertical distance कम कर देते हैं तो ये चेक इस तरीके से दिखाई देगा और डिफरेंट फैब्रिक्स इस किस्म के दिखाई देंगे। तो आप बेसिकली फैशन डिज़ाइनिंग का ये प्रोग्राम बना सकते हो और आपकी creativity पर है कि जो भी आप पैटर्न बनाओगे यहाँ पर उसको आप print कर सकते हो, कितना पास कितना दूर, और फिर देख सकते हो कि उस पैटर्न से जो भी आप dresses बनाओगे, और आप dresses भी खुद design कर सकते हो, वो कैसी दिखाई देंगी।